Hello friends, it is so good, so encouraging and motivating to be with my viewers and my fans. आपको जादा से ज्यादा information दे क्योंकि आप लोगों की comments बहुत अच्छी होती हैं. So, ये आज हम वापस से एक स्टेट, स्टेट तो नहीं कह सकते हैं उसे, पर हम एक युनियन टेरिटरी को लेके आए हैं और ये एक बहुत ही खास युनियन टेरिटरी हैं, अंडर हैश्टेग नो माई स्टेट्स. So, ये जो राज्य हैं, ये जो युनियन टेरिटरी हैं, वो कहीं राज्यों में बटा हुआ हैं, उनकी बॉर्डर्स कहीं राज्यों को मिलती हैं, पर बहुत खास हैं, और हमारे देश के बड़े-बड़े मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, प्रेजिडेंट, सब लोग यहीं पे रहते हैं, और हमें अभी तक उनके एक्सपोर्ट के बारे में पता नहीं हैं. So, we are going to talk about Delhi. हम New Delhi, जिसको हम बोलते हैं या Delhi बोलते हैं, दिली बोलते हैं, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं. कैसे वहां का एक्सपोर्ट है, क्या एक्सपोर्ट करते हैं? Delhi का नंबर आता है 11 इन दे स्टेट और हमारे भारती राज्य और यूनियन टेरिटरी में और इसका एक्सपोर्ट शेर है 2.61 परसंट. थोड़ा सा पेंडेमिक की वजह से कम हुआ है देली का एक्सपोर्ट क्यूंकि काफी सारी देली में जो देली से जो इंडस्ट्रीज ए और यहां पर हम देखते हैं कि इनका जो एक्सपोर्ट है वो सबसे ज्यादा USA में जाता है, UAE में जाता है, Germany में जाता है, Singapore में जाता है, France, United Kingdoms and other countries क्या भेजते हैं, देली से क्या एक्सपोर्ट होता है हम अभी जान रहे हैं देली से सबसे ज्यादा देली इस फेमस वर मसिनरीज मशिनरीज, एरक्राफ्ट, आटो पार्ट, एृरक्राफ्ट के पार्ट यह सारी चीजे इसके अंदर बहुत सारा फैला हुआ इंडस्ट्रिल एरिया है देली में जिसमें जिसमें मशीन बनते हैं इन चीजों के दूसरा बहुत बड़ा विस्तार हैं इंडस्ट्री का जिसको हम बूलते हैं मैन मेड याने के सिंथेटिक फाइबर और सिंथेटिक कपडों के बारे में ये कपड़े बहुत सारे एक्सपोर्ट होते हैं डेली से और तीसरा हमारा आता है कॉटन एंड कॉटन ड्रेसेज एंड एक्सेसरीज चौथा बहुत बड़ा इंपॉर्टन बहुत ही वराइटी वाला ये एक हमारा कैपिटल है अब बहुत चौथे नंबर पे आता है, gold and gold jewelry यहां से बहुत export होती है, telecom याने के हमारे जो telecom instruments, telecom lines वगेरा जो होती हैं, हमारी wires उसके वगेरा, वो सारे डली से बहुत अच्छे से export होते हैं, फिर आते हैं cotton के ready-made dresses and then we have drugs, we have medicines also exported out of Delhi, so these are the industries, these industries, t-shirt, t-shirt is a very big, so again cotton की जो हमारे ready-made garments हैं, उसके अंदर आ जाती हैं, यह हमारा Delhi की industries और यह industries के बाद अगर हम products की बात करें, तो सब से top पे में लिखूंगी बास्मती राइस, gold jewelry as I have told you already earlier, t-shirts, हर एक प्रकार के t-shirts, यह बहुत बड़ी market है यहाँ पे t-shirts की डेली में, man-made fabric के garments, यानि के synthetic garments, बहुत बड़ा इंडस्ट्री है देली में, medicaments, medicine, pharmaceutical, again it's a very big industry, and then we have here, बहुत बड़ा यहाँ पे handloom का एक्सपोर्ट होता है यहाँ से, so आपको हाथ बुनाई का कपड़ा अगर बहुत अच्छा लगता है तो handloom का एक्सपोर्ट यहाँ पे रहता है, अब यह लोग कहां से एक्सपोर्ट करते हैं, इंडिया का सबसे सेंटर में ऊपर हमारा कैपिटल है, मध्यप्रदेश की भी बॉर्डर शायद वहाँ पे मिल जाए, राजस्तान की भी मिलती है, दली के लिए, तो यह सारे बीच में आ जाता है, again ICD, Inland Container Depot, जो हैं, वो हमें ढूंडने हैं, और वो कौन से डेपो हैं, तुगलखाबाद डेपो हैं, देन वी हाव, डेली ICD हैं, फिर हमारे पास हैं, डेली एरपोर्ट, अगर आपको भेजना है कुछ, तो डेली एर से भेजते हैं, पतपरगंज ICD हैं, पतपरगंज ICD, एंद तुगलखाबाद ICD, वहां से आप अपना समान कस्टम क्लियरंस करवा के, फिर वहां से वो लोग अपना रूट डूंड के पोर्ट पे चले जाएंगे, पोर्ट कहां का होगा, डेली हैं, तो शायद गुजरात का हो, शायद परादी पोर्ट हो, औरिसा का, तो वह कोई भी पोर्ट हो सकता है, जैसे आपके सुविधा में आता है, तो इस अवाओ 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 अपितल, ग्रेट इंडियन कापितल, निव डेली या डिली जो हम बोलते हैं, अग्डिक इस वर्य गुड़ गुड टो Good, keep connected with II E M for a lot more information and videos, thank you